जिसके चल पलकाली जमगेली जुलपे मले आये चपनी ही मामा मडे बाले परवत परागेली आखे लमचारी है याद रहे लोगो देवकी कहने लगी प्रवू आप यहां कैसे आ गए चेचे महीना हो जाते हैं कंसे जाड़ू नहीं लगवाता मैं तुमारी क्या सेवा करें अब तरोते रोते मेरी आखों के आशो भी सूप गए भगवन मेरी आखों में तने आशो दे दो जो मैं तुमारे कि हे प्रव इतना ही अवसर्दो लूंबा नेन के जरनों को बड़े सकूं तुम्हारे आगे को धो सकूं तुम्हारे चरनों को मैं सेवा करवाने नहीं बल्के सेवा करने को आया हूं मैं तुम्हारा बेटा बनके आ रहा हूं मेरी वाद सुनों मैया कि अधिक बात का समय नहीं अपोई लीला करने का अम्मा उका दे कि अधिक मेरी जाने मचानी हैं को कुल में हमको पहुचा दो कि अधिक मेरी नहीं आधिक मेरी तेका ना किसी दिन अधिको रूगा ता कंस मामा कोई ओर भाया धूले में मिला कर छोड़ूँगा भगमान बोले माद मौतियवा मामा कंस की आई गई है लगे कर लगे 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 भाय मौतियवा मामा कंस की आई गई है लगे कागे लगे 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 भगवान ने शिशू का रूप धालड किया और मैया देवखी की बोदी में गिर गए वोले ज़िदानन भगवान की देवखी बोली पिया भाया ने मेरे छे बालक मार दिये मुझे कुष्ट नहीं हुआ इस बच्चे को बचा लो बस देवजी कहने लगे हतकणी बेडियां ख फाटे खुल जाते तो हम चले जाते कैने की देरी हतकणी बेडियां खुली में पैरेदार सो गए फाटे खुल गए एक सूप में भगवान को लिटाया और यह भी बता दू वो समय कौन सा है थी अरद निसा गन भो रगता पूदन की तनिकरिंजिनी थी अगोले तो कसम से तहिले ही भादों की ग्रेश में अस्तवी थी अगोले तो कसम से तहिले ही भादों की ग्रेश में अस्तवी थी याद रहे लोगवान की ग्रेश में अस्तवी थी